Hello guys, I am invincible after merging with the goddess के एपिसोड 13 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सोचना क्या दोस्तों, जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिए और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है उस ज़ॉम्बी के एवोल्यूशन होने के बाद में जब अपना हीरो इस तरह से उस ज़ॉम्बी का एवोल्यूशन देखता है कि उसकी आंखों के सामने एक ज़ॉम्बी इतना बड़ा हो गया और तभी अपना हीरो घबराते हुए मन में कहता है, ये कितनी अजीब बात है कि ये ज़ॉम्बी अपने एवोल्यूशन करने के लिए सारे ज़ॉम्बीज को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया। जब दूसरे साइड में वैम्पायर क्वीन देखती है कि वो ज़ॉम्बी अटैक करने वाला है तो थोड़ा वो भी घबरा जाती है और इसी चीज को देखते हुए एक डिफेंसिव शील्ड बना देती है। और तभी उसी बीच में वो जो बड़ा ज़ॉम्बी होता है वो क्वीन के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हुए चिल्ला के कहता है, तो ठीक है मेरी क्वीन, आज अपने मौत को स्वीकार करो। लेकिन तभी उतने में जो क्वीन होती है उसने अपने हीरो के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव शील्ड बनाते हुए उसको दूर झटका दे देती है और दूसरे साइड में वो बड़ा ज़ॉम्बी वैम्पायर क्वीन की तरफ अटैक करने के लिए अपने दोनों साथियों के साथ आगे बढ़ते हुए चिल्ला के कहता है, तुम्हारे ऐसे नीच इंसान ने उस बच्चे की प्रोटेक्शन करने के लिए अपनी आधी पावर का यूज कर दिया, भले ही उनकी फिजिकल पावर खत्म हो गई हो, मैं अभी भी तुमसे निपटूंगा और फिर मैं तुम्हें धीरे धीरे टुकड़े करके खा जाऊंगा। इस चीज को कहने के बाद में जैसे वैम्पायर क्वीन के ऊपर उस ज़ॉम्बी ने अटैक करा होता है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि वैम्पायर क्वीन ह्यूमन फॉर्म में होने के बावजूद एस लेवल की एक वॉरियर होती है, तो इस चीज को देखते हुए वैम्पायर क्वीन उन सब के अटैक को वहां पे डॉज कर रही होती है और तभी वैम्पायर क्वीन वहां पे चिल्ला के कहती है, तुम्हारे ऐसे कचड़े कूड़े मेरे मांस को खाना चाहते हो? <laughs> क्या तुम लोग मजाक कर रहे हो? वैम्पायर क्वीन जब उन दोनों के वहां पे अटैक को डॉज कर रही होती है तभी जो ज़ॉम्बी वहां पे इवॉल्व होता है दोस्तों, वो वहां पर वैम्पायर क्वीन के ऊपर एक सीक्रेट अटैक कर देता है, जिससे बड़ी मुश्किल से वैम्पायर क्वीन बचने की कोशिश करती है। लेकिन तभी अचानक से वो सींग वाला ज़ॉम्बी वहां पे अपेयर होते हुए अपनी पावर को यूज करके वैम्पायर क्वीन के ऊपर एक जोरदार घूंसा मार देता है, जिसके इफेक्ट के कारण वैम्पायर क्वीन घसीटते हुए पीछे जाकर गिरती है। जब वैम्पायर क्वीन को इस तरह से मार खाते हुए देखता है अपना हीरो, तो वहां पर घबराते हुए मन में कहता है, उसने पहले ही ब्लड बीस्ट को मार डाला था और अब मैं उसकी पावर के थ्रू इस तरह के प्रोटेक्टिव बैरियर को अपने पास नहीं रख सकता। अरे नहीं, वैम्पायर क्वीन और ज्यादा होल्ड करने में सक्षम नहीं हो सकती। और इस चीज को सोचने के बाद में अपना हीरो उस प्रोटेक्टिव बैरियर के ऊपर खूब जोर जोर से हाथ मारते हुए वैम्पायर क्वीन से चिल्ला के कहता है, मुझे बाहर जाने दो, मैंने कहा कि मैं अपनी क्वीन को तब तक नुकसान पहुंचने नहीं दूंगा जब तक कि मैं मर ना जाऊं। और जब अपना हीरो देखता है कि मेरे कहने के बाद में भी जो वैम्पायर क्वीन है वो प्रोटेक्शन बैरियर को नहीं हटा रही है, तो उसको एक चीज के बारे में याद आता है, मुझे इंग्लिश की वो बातें याद हैं जो क्वीन अक्सर सोते समय बड़बड़ाती रहती है। और जब वो इस चीज के बारे में सोच रहा होता है तभी दूसरी साइड में हमें वैम्पायर क्वीन को दिखाया जाता है, जिसके ऊपर जितने भी ज़ॉम्बी होते हैं दोस्तों, वो सारे के सारे बहुत बुरी तरीके से अटैक कर रहे होते हैं और बड़ी मुश्किल से वैम्पायर क्वीन उनके अटैक्स को डिफीट कर रही थी। और तभी वहां पर अपना हीरो उस इंग्लिश की बातों को याद करते हुए कहता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मेरी प्रिय। जैसे अपने हीरो ने इस चीज को बोला होता है तभी वैम्पायर क्वीन अपने पास में चली जाती है, जहाँ पर एक आदमी उसके पास आता है और उसके सर के ऊपर सहलाते हुए उससे कहता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मेरी प्रिय।
और इस बात को याद करने के बाद में जो वैम्पायर क्वीन होती है अपनी पास्ट की बातों को सोचने के बाद में वैम्पायर क्वीन वहां पर रो रही होती है। जब दूसरे साइड वहां के जितने भी ज़ॉम्बी होते हैं और वैम्पायर क्वीन को रोते हुए देखते हैं तो वहां पे बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। और तभी वो इवॉल्व ज़ॉम्बी वैम्पायर क्वीन को रोते हुए देख के बहुत ज्यादा खुश होते हुए चिल्ला के कहता है, अरे वो देखो क्वीन तो वहां पे पेशाब कर रही है, देखो वो कितनी ज्यादा दुखी है कि क्वीन के अलग थलग आंसू बहते जा रहे हैं। हमारे ज़ॉम्बी एरिया में हम किंग के रूप में केवल ताकतवर का सम्मान करते हैं और तुम इंसान होने के नाते बहुत कमजोर हो और अब तुमने अपना नोबल ब्लड को खो दिया है, तुम इस एनर्जी का विरोध नहीं कर सकते। जब वो सारे ज़ॉम्बी वैम्पायर क्वीन की मौत ले रहे होते हैं तभी हमें वैम्पायर क्वीन को दिखाया जाता है जो कि वहां पर बहुत ज्यादा गुस्साते हुए अपने हीरो की बात सुनने के बाद में खड़ी होती है और साथ ही साथ वो थोड़ा दुखी भी होती है क्योंकि उसको अपने पास की बात याद आ गई थी। और तभी अपने हीरो की तरफ दिखाया जाता है, वो जोर जोर से अपने प्रोटेक्टिव बैरियर के ऊपर हाथ मारते हुए चिल्ला रहा होता है। तभी एकदम से वो शॉक्ड होते हुए कहता है, अरे शील्ड तो गायब हो गई। और दूसरे साइड में हमें क्वीन को दिखाया जाता है जो कि वहां पर एकदम स्टन हो जाती है, मतलब जम जाती है दोस्तों। और तभी वो घबराते अपने मन में सोचती है, अरे नहीं, मेरी बॉडी तो हिल भी नहीं सकती, जियानयू का म्यास लोगों के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को पैरालाइज बना सकता है। जब इवॉल्व ज़ॉम्बी देखता है कि वहां पे वैम्पायर क्वीन अब हिल नहीं सकती उसके एनर्जी के कारण, तो वो इस चीज को देखने के बाद में खूब स्पीड में और इस चीज को देखने के बाद में जो इवॉल्व ज़ॉम्बी होता है वो वैम्पायर क्वीन के ऊपर अटैक करते हुए खूब जोर से हंस के चिल्ला के कहता है, तो ठीक है क्वीन, अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। जब वैम्पायर क्वीन उसको इस तरह से इतनी स्पीड में अपनी तरफ आते हुए देखती है कि वो अब अटैक करने वाला है तो वो वहां पर बहुत ज्यादा घबरा जाती है। लेकिन तभी जैसे वो इवॉल्व ज़ॉम्बी वैम्पायर क्वीन के ऊपर अटैक करने वाला होता है, एकदम से अपना हीरो बहुत अच्छी एंट्री मारते हुए वैम्पायर क्वीन के सामने आके खड़ा हो जाता है। लेकिन उस अटैक के इफेक्ट के कारण अपने हीरो की छाती के बीचों बीच एक बहुत बड़ा होल हो जाता है। और जब वैम्पायर क्वीन देखती है कि इस इंसान ने मेरे को बचा लिया तो वहां पर वो तुरंत अपने हीरो को संभालते हुए अपने बाहों में ले लेती है। और जैसा कि आप देख सकते हैं अपने हीरो की कंडीशन बहुत ज्यादा खराब होने लगती है और उसके मुंह से ब्लड निकल रहा था। तभी अपना हीरो वहां पर आखिरी सांस लेते हुए कहता है, मेरी बॉडी का एक बहुत बड़ा टुकड़ा वहां से गायब हो गया है, जहां मेरी फिजिकल बॉडी गन्स की गोली को भी ब्लॉक कर लेती है, लेकिन मैं इस अटैक को ब्लॉक नहीं कर पाया और अब मैं मरने जा रहा हूँ। वैम्पायर क्वीन अपने हीरो की बात सुनने के बाद मुझसे कहती है, नहीं, ऐसा नहीं होगा। लेकिन तभी उसी समय जो तीनों ज़ॉम्बीज होते हैं वो वैम्पायर क्वीन की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं और तभी वो बड़ा वाला ज़ॉम्बी वैम्पायर क्वीन की मौत लेते हुए कहता है, तुम चिंता मत करो, आप बहुत जल्द उसके साथ वहीं पे होंगी। वैम्पायर क्वीन अपने हीरो को पकड़े हुए कहती है, तुम हारे हुए लोग कुछ भी नहीं जानते, इस लड़के की बॉडी में मेरा ब्लड है, तो इस कारण से वो फिर से जिंदा हो जाएगा। जैसे क्वीन ने इस चीज के बारे में बोला होता है तभी अचानक से जो अपना हीरो होता है उसकी बॉडी में कुछ होना स्टार्ट हो जाता है और अचानक से वो हवा में उड़ने लगता है और उसकी बॉडी में रेड कलर की वेन्स ऊपर आने लगती हैं और जो उसके चेस्ट में होल होता है दोस्तों वो भी अपने आप भर जाता है और उसके हाथ की तरफ दिखाते हैं, उसके हाथ में भी एक अलग तरह का इफेक्ट होना स्टार्ट हो जाता है। और तभी अपना हीरो मन में कहता है, मुझे क्वीन को बचाना है, मुझे उसके लिए लड़ना है। और इस चीज को कहते हुए जो उसकी बॉडी होती है वो तुरंत अपने आप को सेल्फ हीलिंग करना स्टार्ट कर देती है।
और कुछ समय बाद हमें दिखाया जाता है अपने हीरो का दोस्तों न्यू फॉर्म, जिसके अंदर वैम्पायर ब्लड होने के कारण वो आधा डेविल भी बन जाता है और जो अपने हीरो का ऑरा होता है वो भी पूरी तरह से चेंज हो गया था। अपना हीरो अपनी कॉन्शियस में आने के बाद में अपनी बॉडी की तरफ देखते हुए बड़ा खुश होकर कहता है, क्या ऐसा कैसे हो सकता है, मेरे पावर का पोटेंशियल वैल्यू 70 हो गया है और अब देखा जाए तो मैं आमतौर पर ऑफिशियली अवेकन बन गया हूँ। <laughs> ये ज़ॉम्बी ब्लड तो सच में बहुत बढ़िया चीज है, अगर क्वीन इंसान नहीं बनी होती तो वो इस मियाज्मा से नहीं डरती। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, मियाज्मा मतलब उसकी एनर्जी। अपनी बॉडी में आए हुए इंप्रूवमेंट को देखने के बाद में अपना हीरो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उस सामने वाले ज़ॉम्बी के ऊपर एक जोरदार घुसा मारते हुए कहता है, क्या बात, ये तो एक मिरेकल है कि अब तो मैं यहाँ पर उड़ भी सकता हूँ। और अपने हीरो के एक घुसा खाने के कारण वो जो दूसरा ज़ॉम्बी होता है दोस्तों, जो इवॉल्व हो गया था, वो तुरंत पीछे जाके गिरते हुए अपने मन में कहता है, अरे नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ह्यूमन की बॉडी मेरे मियाज्मा को कैसे रोक सकती है। जैसे वहां पर वो ज़ॉम्बी जमीन पर जाके गिरता है, वो दोस्तों ढेर हो जाता है, बेहोश हो जाता है। और इस चीज का फायदा उठाते हुए अपना हीरो अपनी क्वीन को अपनी गोद में लेके तुरंत वहां से निकलते हुए कहता है, अब यही मौका है यहाँ से निकलने का। क्वीन उसके ऐसे स्टेप को देखने के बाद में वहां पे हैरान हो जाती है कि ये क्या कर रहा है। जब अपना हीरो क्वीन को लेके वहां से भाग रहा होता है तो वहां पर वो अपनी एक स्किल को यूज करते हुए मन में कहता है, चलो फिर ठीक है, इस बार मैं अपने पैरों के नीचे टेलीकिनेसिस पावर को लगाने की कोशिश करता हूँ और अपनी स्पीड को तेज और बहुत तेज करने के लिए टेलीकिनेसिस के इफेक्ट को यूज करता हूँ। जैसे वहां पर अपने हीरो ने टेलीकिनेसिस की पावर को अपनी ज़ॉम्बी पावर के साथ में मिक्स करा होता है तो उसकी जो स्पीड होती है दोस्तों वो इतनी ज्यादा तेज हो जाती है कि वो एकदम फ्लैश के तरीके निकल के वहां से जाते हुए उन ज़ॉम्बीज की मौत लेते हुए कहता है, चलो फिर ठीक है, हम लोग निकलते हैं यहाँ से, गुड बाय। और ये चीज कहते हुए दोस्तों अपने हीरो का फेस आप देख सकते हैं कितना इविल, कितना क्रीपी दिख रहा होता है। अपने हीरो की इस तरह से मौत लेने वाली बात को सुनने के बाद में जो दूसरी साइड में ज़ॉम्बीज होते हैं वो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाते हैं और वो सारे के सारे अपने हीरो का पीछा करना स्टार्ट कर देते हैं। जिस चीज को देखने के बाद में अपना हीरो कहता है, अरे ये बेवकूफ लोग बोन बोन की तरह क्यों हैं और क्या मैं उनसे छुटकारा नहीं पा सकता और इस जंगल में छुपने की कोई जगह नहीं है और अब मैं क्या कर सकता हूँ। जब अपना हीरो इस चीज के बारे में सोच रहा था तभी पीछे ज़ॉम्बी चिल्ला के कहते हैं, चलो उसका पीछा करो। जो कमजोर ज़ॉम्बी होते हैं वो चिल्ला के कहते हैं, नहीं हम नहीं कर सकते, वो भाग गया है। उनका मेन ज़ॉम्बी वहां पे कहता है, हमें क्वीन को आज रात ही मारना होगा। जैसे अपने हीरो ने ज़ॉम्बीज की ये बात सुनी होती है वो एकदम से हैरान हो जाता है और तभी वहां पर अपने मन में कहता है, अरे नहीं रुको, लेकिन क्वीन कहाँ है? क्योंकि दोस्तों क्वीन उसकी गोद से कब उतर के उसको पता ही नहीं चला। और दूसरे साइड में हमें क्वीन को दिखाया जाता है जो कि वहां पर अपने थंब को काटने के बाद में उसमें से ब्लड निकाल रही होती है और अपने थंब के ब्लड को यूज करते हुए क्वीन एक वहां पे एराई फॉर्मेशन बनाने लगती है, जिसको देखने के बाद में जो अपना हीरो होता है वहां पे शॉक्ड हो जाता है कि आखिरकार ये क्या कर रही है। क्वीन वहां पे एराई फॉर्मेशन बनाने के बाद में वहां पे खड़ी होके अपने हीरो से कहती है, चलो जल्दी करो, यहाँ पर आओ। अपना हीरो वहां पे घबराते हुए कहता है, अरे लेकिन ये क्या है? जैसे अपने हीरो ने इस चीज के बारे में बोला होता है, दूसरे साइड से ज़ॉम्बी खूब जोर से भागते हुए आगे की तरफ आ रहे होते हैं और चिल्ला के कहते हैं, ये कितनी अजीब बात है, वे अभी इसी तरफ भाग कर आए हैं और उनका ऑरा यहाँ पर गायब क्यों हो गया? दूसरा ज़ॉम्बी कहता है, कोई बात नहीं, इधर उधर ढूंढते रहो। लेकिन दोस्तों तभी हमें दूसरे साइड में अपने हीरो को दिखाया जाता है। क्वीन वहां पर अपने हीरो को पकड़ने के बाद में उस एराई फॉर्मेशन के अंदर घसीट के लिए आती है, जिसको देखने के बाद में वो बुरी तरह चिल्ला रहा होता है और क्वीन और अपना हीरो दोनों को दोनों उस एराई फॉर्मेशन के दूसरे साइड में वहां पर निकलने वाले होते हैं और क्वीन वहां पर अपने हीरो को पकड़ने की कोशिश करती है कहीं ये गिर ना जाए। जैसे एराई फॉर्मेशन का आखिरी पॉइंट खत्म होने वाला होता है, अपनी क्वीन वहां पे अपने हीरो को तुरंत उसको पकड़ने के बाद में बचा लेती है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, अपना हीरो एक नंबर का ठरकी लौंडा है। वो क्वीन को अपने आप को इस तरह से पकड़े हुए देखकर बहुत ज्यादा ब्लेस करने लगता है, खुश हो जाता है कि अरे वाह, ये क्या, क्वीन इतना ज्यादा करीब क्यों आ गई मेरे। और तभी हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें एक जगह का सीन दिखाया जाता है जहां पर क्वीन का एराई फॉर्मेशन का दूसरा पोर्टल ओपन होता है, जिस जगह को देखने के बाद में अपना हीरो वहां पे हैरान होते हुए कहता है, अरे हम ये कहाँ आ गए, क्वीन तुम मुझे यहाँ पर कहाँ ले आई? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में क्वीन वहां पर उस जगह को देखते हुए कहती है, ये एक इवोल्यूशन केव है। क्वीन ने जैसे इस चीज के बारे में कहा होता है, तभी वहां पर दीवार के ऊपर कुछ स्क्रिप्चुअल वर्ड लिखे होते हैं जो कि दोस्तों बिल्कुल भी हम लोग को समझ में नहीं आने वाले। और सामने की तरफ देखने के बाद में अपना हीरो हैरान होते हुए कहता है, क्या जेनेटिक एवोल्यूशन केव? फिर वहां पर क्वीन बताती है, स्पेशली पिछली जनरेशन के ज़ॉम्बी किंग के लिए केवल एवोल्यूशन के मेन तत्वों को इकट्ठा करके ही आप सीक्रेट को समझ सकते हैं और अपनी एवोल्यूशन सेरेमनी को शुरू कर सकते हैं। क्वीन की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे हैरान हो जाता है और क्वीन की तरफ देखते हुए अपने मन में कहता है, अच्छा तो इसीलिए क्वीन ने भागने के लिए एक जेनेटिक एवोल्यूशन केव को खोलने के लिए अपने नोबल ब्लड का यूज किया और ये जगह क्या उसे एवोल्यूशन के दूसरे स्टेज को हासिल करने के लिए अलाउ करेगी? और दोस्तों नेक्स्ट एपिसोड में हमें क्वीन का बहुत बढ़िया एवोल्यूशन देखने के लिए मिलेगा। आपको वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब लाइक जरूर करिएगा और इसीलिए प्लीज अपना सपोर्ट बना के रखें। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.